नमस्कार, मैं सोनाली, स्वागत है आपका Vindhya टाइम्स में। Madhya Pradesh लोक सेवा आयोग ने गुरुवार शाम MPPSC 2021 बैच का फाइनल रिजल्ट जारी कर दिया है। गर्व करने की बात यह है कि टॉप 10 की लिस्ट में सात बेटियाँ हैं, जिन्होंने पूरे प्रदेश का नाम रोशन किया है। ओबीसी आरक्षण का मामला कोर्ट में लंबित होने की वजह से इस बार भी सतासी प्रतिशत उम्मीदवारों का ही परिणाम सामने आया है। टॉप टेन की सूची में सात सिर्फ बेटियाँ हैं। इसी तरह कुल 24 डिप्टी कलेक्टर में से 12 डिप्टी कलेक्टर बेटियाँ बनी हैं। रायसेन जिले की अंकिता पाटकर ने 1575 में से 942 अंक हासिल कर पहले स्थान पर आई हैं। वहीं Madhya Pradesh रायसेन जिले की रहने वाली अंकिता पाटकर ने सभी से आगे निकलते हुए टॉप किया है। अंकिता ने सबसे ज्यादा 942 अंक हासिल किए हैं। इसके साथ ही वह 2021 बैच की टॉपर बनी। अंकिता पाटकर, जिन्होंने अपने तीसरे प्रयास में बड़ी सफलता हासिल करते हुए स्टेट टॉपर बनी है, वह दो प्रयास में असफल भी हो गई थी, लेकिन हार नहीं मानी। अंकिता पाटकर के परिवार में खुशी का माहौल। वहीं अंकिता परिवार की सबसे छोटी बेटी है, उनसे बड़ी तीन बहनें हैं, वह एक छोटा भाई भी है। पिता जनरल स्टोर चलाते हैं तो वही माँ टीचर हैं। लेकिन इस सूची में जिनकी सबसे अधिक चर्चा हो रही है वह है उज्जैन के भाई बहन की जोड़ी, जो एक एक साथ डिप्टी कलेक्टर पद के लिए चयनित हुए हैं। उज्जैन की राजनंदिनी ठाकुर और उनके भाई अर्जुन सिंह ठाकुर का चयन एक साथ डिप्टी कलेक्टर पद के लिए हुआ है, जिसके बाद से ही दोनों भाई बहन पूरे Madhya Pradesh में छा गए हैं। इस रिजल्ट के सामने आने के बाद Madhya Pradesh को 24 डिप्टी कलेक्टर, 13 डीएसपी, जिला पंजीयक, सहायक संचालक, वाणिज्य कर अधिकारी, श्रम अधिकारी, मुख्य नगर पालिका अधिकारी, अतिरिक्त सहायक विकास आयुक्त, नायब तहसीलदार, सहायक श्रम अधिकारी, वाणिज्य कर निरीक्षक सहित दो नए अधिकारी मिलने जा रहे हैं।